Sunnice News के इस वीडियो में आपका स्वागत है। पंजाब के मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह के इस्तीफे को लेकर चलते घटनाक्रम के बीच Rajasthan के cm ashok gehlot के OSD lokesh Sharma की ओर से किए गए ट्वीट पर अब प्रदेश कांग्रेस की राजनीति गर्मा गई है। इस ट्वीट को पार्टी हाईकमान पर तंज कसने वाला माना गया है। गहलोत के OSD के इस ट्वीट के सोशल मीडिया में आरोपों से घिरने और सुर्खियों में आने के बाद शनिवार देर रात lokesh Sharma ने अपना इस्तीफा भी दे दिया। cm ashok gehlot को भेजे गए इस्तीफे में lokesh Sharma ने लिखा, इस पर फैसला आपको करना है। शर्मा का ट्वीट और उनका इस्तीफा Rajasthan में जबरदस्त चर्चा का विषय बना हुआ है। दरअसल lokesh Sharma ने शनिवार को बिना नाम लिए तंज कसने वाला एक ट्वीट किया था। दोपहर में एक बजकर बयालीस मिनट पर लिखे गए ट्वीट में lokesh Sharma ने लिखा, मजबूत को मजबूर, मामूली को मगरूर किया जाए, बाढ़ ही खेत को खाए, उस फसल को कौन बचाए। इस ट्वीट पर लोगों ने सोशल मीडिया पर जमकर lokesh Sharma पर निशाना साधा। माना गया कि पंजाब के मामले में ये पार्टी हाईकमान के फैसले की आलोचना है। इसमें इशारों ही इशारों में अमरिंदर को मजबूत बताया गया। ऐसे में इसे गहलोत की भावना के रूप में भी जोड़ा जा रहा है। माना जा रहा है कि खुद गहलोत ने ही lokesh Sharma का इस्तीफा लिया है। lokesh Sharma गहलोत के OSD के तौर पर मीडिया का काम देखते हैं। उधर देर रात मुख्यमंत्री ashok gehlot के OSD ने मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर अपने इस्तीफे पर सफाई देते हुए कहा कि आज दिन में मेरे द्वारा किए गए ट्वीट को राजनीतिक रंग देते हुए गलत अर्थ निकाला गया। पंजाब के घटनाक्रम से इसे जोड़ा जा रहा है। मैं 2010 से ट्विटर पर एक्टिव हूं। मैंने आज तक किसी भी छोटे बड़े नेता के खिलाफ पार्टी लाइन से अलग हटकर कोई गलत शब्द नहीं लिखा। आपके द्वारा OSD की जिम्मेदारी मिलने के बाद मैंने अपनी मर्यादाओं को ध्यान में रखते हुए कोई भी राजनीतिक ट्वीट नहीं किया। फिर भी मेरे ट्वीट से पार्टी, सरकार और आलाकमान की भावना को ठेस पहुंचती हो तो मैं क्षमा चाहता हूं। फिर भी आपको लगता है मेरे द्वारा जानबूझकर कोई गलती की गई है तो मैं आपके विशेषाधिकार पद से इस्तीफा भेज रहा हूं। निर्णय आपको करना है। Rajasthan में पायलट खेमे और गहलोत खेमे में लंबे अरसे से लड़ाई चल रही है। पायलट खेमा कई बार मुख्यमंत्री को बदलने की बात कर चुका है। पंजाब की सियासी उठापटक और अब Rajasthan में भी सियासी नैरेटिव बदलना तय माना जा रहा है। इससे मुख्यमंत्री ashok gehlot खेमे पर भी दबाव बन गया है। गहलोत के OSD के इस ट्वीट को उसी से जोड़कर देखा जा रहा है। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही हमारी यूट्यूब चैनल sunnice news को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कीजिए शेयर।